नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है, आपको बता दें कि tripura में अवैध तरीके से घुसपैठ करने वाले बांग्लादेशियों और इसी के साथ ही रोहिंग्या नागरिकों को पकड़ा गया है। बता दें ये जो गिरफ्तारी है वो आरपीएफ के द्वारा की गई है, क्योंकि देखने को मिला था कि रेलवे स्टेशन में अवैध तरीके से ये जो नागरिक है वो घुसपैठ की कोशिश कर रहे थे। इसमें टोटल 12 नागरिकों को गिरफ्तार किया गया है, जिनमें से अगर हम बात करें तो 8 rohingya नागरिक हैं और इसी के साथ ही 4 बांग्लादेशी नागरिक बताए जा रहे हैं। साथ ही ये दावा किया जा रहा है कि हैदराबाद का रहने वाला एक दलाल है जिन्होंने इन रोहिंग्याओं से पैसे ऐंठने की बात कही थी और साथ ही उन्हें नौकरी दिलाने की बात भी इस जांच में सामने आ रही है। आपको बता दें कि लगातार देखने को मिल रहा है कि भारत के कई सारे ऐसे सीमावर्ती इलाके हैं जहां पर यह घुसपैठ की जो घटना है लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है। अगर आज सुबह के मामलों पे नजर डालें तो सुबह ही मथुरा की पुलिस ने एक ऐसे ही rohingya नागरिक को गिरफ्तार किया है जो कि कई सालों से भारत में रह रहा है, भारत के मथुरा में, और ये कुछ और काम नहीं बल्कि जासूसी करने का काम करता था। तो ये कहीं ना कहीं सीधे तौर पर इन नागरिकों को लेकर के सवाल उठाता है कि अगर इन रोहिंग्याओं को अपने देश में शरण नहीं मिलती तो ये भारत में आते हैं और भारत में भी आकर के इस तरीके से जासूसी करना या फिर भारत को नुकसान पहुंचाने का काम कहीं ना कहीं करने की कोशिश करते हैं। आपको बता दें कि ये जो घटना है ज्यादातर tripura या फिर वेस्ट बंगाल इसी सब एरिया में ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि ये सब जो एरिया है सीमावर्ती एरिया पड़ते हैं बांग्लादेश और म्यांमार के बेहद नज़दीक, जिसकी वजह से ये लोग यहाँ से आसानी से घुसपैठ कर लेते हैं, जिसकी वजह से ही बार-बार जो गवर्नमेंट है वो ये कह रही है कि देश में सीए और एनआरसी को लागू करना बेहद ज़रूरी हो जा रहा है, क्योंकि अगर ऐसे ही ये नागरिक घुसपैठ करते रहे, अवैध तरीके से आना, फिर उसके बाद फर्जी आईडी कार्ड बनवाना, आधार कार्ड बनवाना, वोटर कार्ड बनवा करके फिर वो इस देश की नागरिक की तरह यहाँ पर रहने लग जाते हैं और उसके बाद कई सालों के बाद जाकर के खुलासा होता है किसी घटना के पता चलने के बाद कि ये तो rohingya हैं या फिर बांग्लादेशी हैं जो कि इस तरीके से कई साल पहले अवैध तरीके से यहाँ पर आ गए थे और अभी जासूसी की घटना को अंजाम दे रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं देश की सुरक्षा के लिए भी घातक हो जाता है अगर ऐसे ही अवैध तरीके से ये नागरिक देश के अंदर आकर के निवास करें। इसी के साथ ही आपको बता दें कि महीने भर पहले ही जो tripura आरपीएफ की टीम है उसने नौ बांग्लादेशी नागरिकों को गिरफ्तार किया था, जिसके बाद लगा था कि शायद ये जो जांच अभियान चल रही है, अवैध जो प्रवासी आते हैं, नागरिक आते हैं, उनको लेकर के जो कठोर तरीके अपनाए जाते हैं तो उससे इनकी तादाद कम हो जाएगी। लेकिन एक बार फिर से ये घटना सामने आती है और करीब 12 जो लोग हैं, चार बांग्लादेशी और आठ rohingya, इनको पकड़ लिया जाता है। तो ये जो है उन लोगों पर भी सवाल उठाता है कि आखिर थोड़े से पैसे खाने के लिए कैसे नागरिकों को भारत में आने के लिए इनको फर्जी आईडी कार्ड दे देते हैं, वोटर कार्ड दे देते हैं, जिससे कि ये आसानी से आ जाए और पकड़े ना जाए। लेकिन पुलिस और इसी के साथ ही सीआरपीएफ और आरपीएफ की ये काबिलियत है जो कि इन लोगों को चिन्हित कर लेते हैं और समय रहते ही गिरफ्तार कर लिए जाते हैं। बता दें कि कई सारे वाकया देखने को मिले हैं जिनकी वजह से rohingya और जो बांग्लादेशी घुसपैठ है उनकी वजह से कहीं ना कहीं देश की सुरक्षा को लेकर के भी सेंधमारी की काम की गई है। घुसपैठ जो की जाती है इनके द्वारा, उससे देश की सुरक्षा को भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जाती है, जो कि बेहद चिंताजनक विषय है। लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे विपक्षी दल के नेता हैं जो कि लगातार ये कहते हैं एनआरसी और सीएए लागू करने के मामले में कि इसकी क्या आवश्यकता है, सरकार बस लोगों को परेशान करना चाहती है, जो यहाँ के नागरिक है उनको लेकर के कहीं ना कहीं एक भ्रामक सूचना और भ्रामक भाषण देने की कोशिश करती है, ताकि जो एक खास वर्ग समूह के लोग हैं वो इस भ्रामक बयानों में फंस जाए, भ्रामक जो भाषण दिए जाते हैं नेताओं के द्वारा उन पर फंस के रह जाए। लेकिन अगर हकीकत देखी जाए तो अगर सीएए एनआरसी लागू होता है तो इसमें देश की ही हित होगा, देश की ही रक्षा होगी, क्योंकि अगर सीएए एनआरसी लागू हो जाते हैं तो इस तरीके से जो अवैध घुसपैठ की कोशिश बार-बार की जाती है उन सभी चीजों पर लगाम लग जाएगा, विराम लग जाएगा। लेकिन शायद विपक्ष इन चीजों को नहीं चाहता है, जिसकी वजह से जब जब इस चीज को लेकर के बात होती है तो कहीं पर प्रोटेस्ट देखने को मिलता है, तो कहीं पर जो नेता है वो खुद सामने आ जाते हैं और इस तरीके से सवाल उठाते हैं कि आखिर सरकार को सीएए और एनआरसी लागू करने की क्या आवश्यकता आन पड़ी है। आपको बता दें इसी तरीके से जब जब बात चली है एनआरसी सीएए को लेकर के तो तमाम इस वजह से बहुत सारी टीमों को भी तैनात किया गया जिन्होंने बहुत गहन जांच भी की और जिसमें तमाम तरीके की घुसपैठियों की पकड़ की गई, जिसमें से ज्यादातर जो लोग थे बांग्लादेशी थे या तो rohingya थे, जो कि अवैध तरीके से देश के अंदर फर्जी आइडेंटिटी कार्ड के साथ रहते थे। उनके पास आधार कार्ड भी था, उनके पास वोटर आईडी भी था, और लेकिन ये सारी जो चीजें हैं वो फर्जी था। कुछ पैसों की लालच में इन लोगों के फर्जी आईडी बनवा दिए जाते हैं और कभी-कभी तो कोई नेता जो है वो भी इनका साथ दे देते हैं। जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में मामला सामने आया था कि कैसे समाजवादी पार्टी के जो एक नेता थे उन्होंने बाकायदा दस्तखत किए थे ताकि उन rohingya और बांग्लादेशियों के ये आइडेंटिटी कार्ड बन सके। इसी के साथ ही अगर हम बात करें Delhi की, तो Delhi में भी बहुत सारे ऐसे इलाके हैं जहां पर ये rohingya और जो बांग्लादेशी हैं वो अवैध तरीके से रह रहे हैं और बाकायदा उनको जो सरकार की सुविधा है, Delhi सरकार की, वो सारी सुविधाएं मिलती है। चाहे बात हम पानी की करें, राशन की करें, फ्री बिजली की करें, ये तमाम चीजें उन लोगों को दी जाती है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि पहले तो ये अवैध तरीके से देश के अंदर घुस करके रह रहे हैं, अवैध तरीके से इनके पास आइडेंटिटी कार्ड है, लेकिन इसके बावजूद सरकार इन पर कार्रवाई ना करके इनको पालन पोषण कर रही है, इन्हें फ्री में सारी चीजें दे रही हैं। इसी के साथ ही जम्मू कश्मीर में भी कई सारे मामला देखने को मिला था जहां पर बहुत सारे बांग्लादेशी और rohingya जो घुसपैठिए हैं उनको चिन्हित किया गया था और उन्हें हटाने का काम किया गया था। लेकिन tripura से बार बार ऐसे केसेस आ रहे हैं, लगातार जो आरपीएफ की टीम है कार्रवाई कर रही है। अभी महीने भर पहले ही ये कार्रवाई हुई थी, एक बार फिर से इन दस्तों को पकड़ा गया है और टोटल ये बारह लोग बताए जा रहे हैं, जिनमें से आठ जो हैं वो rohingya हैं और इसी के साथ ही चार बांग्लादेशी नागरिक बताए जा रहे हैं। बता दें, इनका कहना है कि एक दलाल है जो कि हैदराबाद में रहते हैं, उन्होंने ही ये कहा था कि आप वहां से यहां पर आ जाओ, भारत में आ जाओ, इस तरीके से आपको सारी चीजें यहां पर मिल जाएंगी और नौकरी भी देने की बात कही गई है। अब क्या ये बातें सच है? क्या वो लोग सिर्फ नौकरी के लिए आए थे या फिर इसके पीछे का मकसद कुछ और था? ये तो पुलिस की जांच में ही चीजें पता चल पाएगी। लेकिन लगातार देखने को मिल रहा है कि इन मामलों में इजाफा हो रहा है और बॉर्डर के जो एरियाज हैं वहां से घुसपैठ की जो संख्या है वो ज्यादातर बढ़ते हुए नजर आ रही है। लेकिन इसके बावजूद अभी भी अगर सरकार कहती है कि एनआरसी और सीएए को लागू करना होगा, लेकिन इसके बावजूद विपक्ष की जो पार्टियां हैं इसको लेकर के नाराजगी जताते हुए नजर आती है और उनका कहना होता है कि ये देश के लिए अच्छा नहीं है और इससे तमाम नागरिकों को नुकसान पहुंचेगा। तो वहीं अगर सरकार की बात करें, भारत सरकार की, तो उनका कहना यह है कि ये देश के हित के लिए है, देश को सुरक्षित रखने के लिए ही ये कानून बनाए गए हैं और इसको लागू करना बेहद जरूरी है। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।